नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Jenny education पे। मैं हूं आपका होस्ट pharmacist vikas. आज इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों भूख बढ़ाने वाली और खाना पचाने वाली बेस्ट सिरप के बारे में। जिन लोगों को भूख नहीं लगती है, खाना खाने की इच्छा नहीं होती है, उनका खाना नहीं पचता है, तो आज इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों ऐसी पावरफुल सिरप के बारे में जिसका उपयोग करते ही खाना पचने लग जाएगा, भूख लगने लगेगी, खाना खाने की इच्छा होगी। इस वीडियो में जानेंगे ऐसी पावरफुल सिरप के बारे में जिसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट आता है, बहुत सारे लोग इसका उपयोग भी कर रहे हैं। उस सिरप का नाम है practin en syrup. बहुत अच्छी मेडिसिन है दोस्तों, काफ़ी अच्छा रिजल्ट इसका आता है। इस वीडियो में हम पूरी डिटेल से जानेंगे कौन लोग इसका उपयोग कर सकते हैं, क्या इसके साइड इफेक्ट हो सकते हैं, कितनी मात्रा में इसका उपयोग करना है, सावधानियां क्या रखनी है, सारा कुछ आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। सो वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखेगा, बहुत अच्छी जानकारी आपको मिलेगी। और दोस्तों चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर अपना प्यार जरूर दिखाएगा। ऐसे ही नई नई वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। सबसे पहले बात करते हैं practin en syrup के बारे में, आखिर ये क्या है। practin en syrup दोस्तों एक डॉक्टर रेड्डी की मेडिसिन है और इसके अंदर दो दवाइयां कॉम्बिनेशन में दी गई है, जिसकी वजह से काफी पावरफुल ये मेडिसिन हो जाती है। इसके अंदर दो दवाइयां हैं दोस्तों, पहली है साइप्रोहेप्टाडिन और दूसरी इसके अंदर है ट्राइकोलिन साइट्रेट। दो दवाई इसके अंदर कॉम्बिनेशन में है जो कि बहुत अच्छी मेडिसिन है और काफी अच्छा रिजल्ट इसका आता है। बात करते हैं इसकी प्राइस के बारे में, भाई कितनी प्राइस में ये मिल जाती है, तो ये 135 से 160 की रेंज में ये मिल जाती है डिस्काउंट प्राइस में। अब बात करते हैं इसके उपयोग के बारे में, कौन लोग इसका उपयोग कर सकते हैं और किन लोगों को इसका उपयोग करना चाहिए। तो पहला, जिन लोगों को भूख नहीं लगती है, खाना खाने की इच्छा नहीं होती है, तो उन लोगों को ये सिरप यूज़ करनी चाहिए, जिसकी वजह से इनको भूख लगने लगती है, खाना खाने की इच्छा होती है। तो ये भूख बढ़ाने के लिए यूज़ की जाती है। दूसरा, इसका उपयोग उन लोगों के लिए करते हैं जिनको खाना खाने की इच्छा तो होती है लेकिन उनका खाना पचता नहीं है। जब खाना नहीं पचेगा तो पेट भरा भरा लगने लगेगा और अंदर ही अंदर वो सड़ने लगेगा, फिर उसकी वजह से भूख भी नहीं लगेगी, पेट भरा भरा रहने लगेगा। तो ये खाने को पचाने के लिए भी यूज़ की जाती है। जब ये सिरप को पीते हैं तो जो भी आप खाओगे उसको पूरी तरीके से ये पचा देती है। इसके अलावा ये लीवर के फंक्शन को मजबूत करती है, लीवर के फंक्शन को और अच्छे तरीके से ये बढ़ाती है ताकि जो खाना आप खाते हो वो जल्दी से पच जाएगा और आपको भूख लगने लगेगी। इसके अलावा इस सिरप का उपयोग तब करते हैं जिन लोगों का वजन नहीं बढ़ता है, तो वजन बढ़ाने के लिए भी ये जो सिरप है यूज की जाती है। वजन बढ़ाने में ये हेल्प करती है और ये नेचुरल तरीके से वजन बढ़ाती है दोस्तों। ऐसा नहीं है कि आप डायरेक्टली इसको पियोगे और वजन बढ़ा देगी। इसको पीने के बाद में आपके पाचन सिस्टम को मजबूत करती है, खाने को पचाती है, लीवर के फंक्शन को अच्छे तरीके से करती है, ताकि जो आप खाओगे वो पचेगा पूरी तरीके से, और जो भी आप खाओगे पूरी तरीके से पचेगा तो आपको जल्दी से भूख लगेगी और उस प्रकार से जो एनर्जी आपको मिलनी चाहिए खाना पचने के बाद में वो ठीक तरीके से आपको मिलेगी और इस प्रकार से ये वजन बढ़ाने में हेल्प करती है। अब बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में, भाई क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं इसकी वजह से। तो इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट है जो ज्यादातर देखे गए हैं, जैसे कि इसकी वजह से स्लीपीनेस और ड्राउजीनेस फील होता है। जो भी पेशेंट इसको लेते हैं तो उनको ऊँघना या नींद आने जैसी कंडीशन उनके उनके साथ में होती है। इसके साथ में क्या होता है कि भाई जो लोग इसका उपयोग करते हैं तो उनके मुंह में ड्राइनेस रहती है, उनको सूखा सूखा लगने लगता है मुंह, प्यास ज़्यादा लगने लगती है, कॉन्स्टिपेशन हो सकता है। तो ये कुछ इसके कॉमन साइड इफेक्ट हैं। इसीलिए इस सिरप का यूज़ करते टाइम जो लोग ड्राइव करते हैं या फोकस वाला काम होता है उनको ये नहीं करना होता है, क्योंकि इसकी वजह से ड्राउजीनेस या स्लीपीनेस फील होता है। अब बात करते हैं इसकी डोज के बारे में, कितनी मात्रा में और कैसे इसका यूज़ करना चाहिए। तो ये जो सिरप है दोस्तों, इसको खाना खाने के बाद में लिया जाता है और सुबह शाम लिया जाता है। दो टाइम इसका उपयोग किया जा सकता है। पाँच एम एल सुबह और पाँच एम एल शाम को खाना खाने के बाद में इसको ले सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों इसकी सावधानियों के बारे में, किन लोगों को इसका उपयोग नहीं करना है, अगर उपयोग कर रहे हैं तो क्या-क्या सावधानियां रखनी है। पहला, अल्कोहलिक पेशेंट को इसका उपयोग नहीं करना है। जो लोग ड्रिंक करते हैं उनको इसका उपयोग नहीं करना है, क्योंकि इसकी वजह से और ज़्यादा ड्राउजीनेस फील होगा और उसको पेशेंट को नींद आने लगेगी, उसको ऊँघना जिसको कहते हैं वो उस कंडीशन उसके साथ में होने लगेगी। इसके अलावा प्रेगनेंसी के दौरान इसका उपयोग नहीं करना है, ब्रेस्ट फीडिंग मदर को भी इसका उपयोग नहीं करना है। अगर यूज़ कर रहे हैं तो डॉक्टर की सलाह ले, उसके बाद में ही इसका उपयोग करें। इसके अलावा जो किडनी और लीवर के पेशेंट है दोस्तों, उनको इसका उपयोग नहीं करना है। अगर उपयोग करना भी है तो एक बार डॉक्टर से सलाह ज़रूर लेनी ताकि इसकी जो डोज है वो एडजस्ट करके दी जा सके। तो इस प्रकार से दोस्तों आज हमने बात किया practin en syrup के बारे में, जो कि भूख बढ़ाने के लिए और खाना पचाने के लिए यूज़ की जाती है। पूरी डिटेल्स हमने आपको बताया है। I hope video आपके लिए हेल्पफुल होगा। चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर अपना प्यार जरूर दिखाएगा। ऐसे ही नई नई वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। धन्यवाद, मिलते हैं एक नई वीडियो में।